नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर महीने की तरह अब मई के महीने में धनु राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या इनको अपना सुधार करना चाहिए, क्या-क्या व्यवधान इनके आएंगे, क्या उपाय करना चाहिए, क्या समाधान करना चाहिए, ये जानकारियाँ देने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, धनु राशि वालों के लिए तृतीय स्थान के अंदर शनि बैठा हुआ है। साढ़े साती आपकी उतर चुकी है और अब शनि आपके पराक्रम स्थान के अंदर है। तो पराक्रम स्थान में बैठे हुए शनि कहीं ना कहीं किसी न किसी विवाद के अंदर विजय दिलवाते हैं, आपके पराक्रम की वृद्धि करते हैं, आपकी यश प्रतिष्ठा बढ़ाते हैं। लेकिन पढ़ाई करने वालों के लिए ये शनि का परिणाम अच्छा नहीं जाएगा। आप प्रमादी और आलसी हो जाएंगे, काम में रुकावटें आएंगी, पढ़ाई संबंधी में कामों में और इंटरव्यू संबंधी कामों के अंदर व्यवधान भी आएंगे। यहाँ से बैठकर के शनि आपका कई कामों के अंदर उसकी गति को धीमे कर देंगे। जो जल्दी होने वाला कार्य थोड़ा सा विलंब से होगा। बाकी राहु आपके चौथे स्थान में है और चौथे स्थान का राहु अच्छा नहीं हुआ करता। मन में चिंताएं जो है वो लगी रहेंगी, मानसिक स्थिति जो है इस समय पर ठीक नहीं रहेगी। भूमि संबंधी कोई विवाद हो सकता है, माता का स्वास्थ्य गिर सकता है, यश प्रतिष्ठा के अंदर जो है कोई आंच आ सकती है, तो इसका ध्यान रखें। ये मत कहना कि जो है ये जब भी बोलते हैं जब कड़वा बोलते हैं, लेकिन कुछ ग्रहों के आधार पर जो बात नज़र आती है वही हम बोलते हैं। ये राहु की दृष्टि दसम स्थान के अंदर है। कारोबार की स्थिति में कुछ डगमग स्थिति आएगी, नौकरी पेशे के अंदर भी कहीं ना कहीं व्यवधान आपके आएंगे, तो इसलिए आपको राहु की शांति, राहु का दान, हनुमान जी की उपासना ये करते रहने चाहिए। बृहस्पति आपके छठे स्थान के अंदर है, तो छठे बृहस्पति भी बहुत अच्छा परिणाम नहीं देते, लेकिन जो भी झगड़े विवाद आदि हैं वो समझौतेपूर्ण स्थिति के अंदर वो सुलझ जाएंगे। बृहस्पति आपके पदोन्नति भी करवाएंगे, कार्यक्षेत्र के अंदर आपको तरक्की दिलवाएंगे। इसके अलावा धन कोष को बढ़ाएंगे। परिवार के अंदर कुछ बढ़ोतरी होगी, चाहे जनसंख्या में बढ़ोतरी हो या धन के अंदर बढ़ोतरी हो, ये बढ़ोतरियां आपकी होंगी। और अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का प्रयास कर रहा हूँ। एक और दो तारीख, तीन और चार तारीख, ये चार दिन आपके बहुत अच्छे सुंदर सुखद हैं। इनका लाभ आपको उठाना चाहिए। घर परिवार में अच्छा माहौल रहेगा, घर में खुशियाँ आएंगी, कोई नए आगंतुक भी घर में आ सकते हैं, नए मित्र भी आपके बन सकते हैं। लेकिन पाँच छः तारीख में आपका मन थोड़ा चिंतित रहेगा। उन चिंताओं के निवारण के लिए दूध और चीनी का दान आपको करना चाहिए। सात आठ तारीख आपके लिए बहुत श्रेष्ठ है और नौ दस तारीख में कोई विवाद हो सकता है। उस विवाद से सुलझने का सबसे बड़ा उपाय यही है कि आप मौन रहें। कोई भी अपने आचरण में, कोई अपनी वाणी के द्वारा कोई ऐसा कार्य ना हो जिससे कि कोई विवाद खड़ा हो। ग्यारह बारह तारीख आपकी बहुत अच्छी है। व्यापार के क्षेत्र में, मित्रों के क्षेत्र में, पति पत्नी के बीच में अच्छा माहौल और दो साझेदारों के बीच में अच्छा माहौल बनाएगा। 13, 14, 15 तारीख आपका स्वास्थ्य डगमगा सकता है, तो उसका आपको जो है ध्यान रखना चाहिए। लंबी यात्रा स्थगित करनी चाहिए, नया कोई व्यापार इस समय पर करना नहीं चाहिए। 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 तारीख, ये 7 दिन पूरे महीने के अंदर सबसे सर्वोत्तम आपके लिए आए हैं। इनका लाभ आपको उठाना चाहिए, हाथ से जाने नहीं चाहिए और जो भी कार्य करना है इन्हीं दिनों के अंदर तत्परता के साथ में आप उसको पूरा कीजिएगा। चाहे वो भाग्य से संबंधित कार्य है, राज्य से संबंधित कार्य है, नौकरी से संबंधित कार्य है, व्यापार से संबंधित कार्य है, कोई लाभालाभ का काम है, तो उसके अंदर आप इसके तत्परता दिखा करके आप उसका लाभ आप ले सकते हैं। और 23-24 तारीख जो है वो आपके लिए थोड़ी सी नुकसान की रहेगी, तो इस समय पर कहीं भी कोई इन्वेस्टमेंट ना करें, किसी को धन का देन लेन ना करें, वरना नुकसान हो सकता है, चीटिंग हो सकती है। अब इसके अलावा आपके जो है आगे के 8 दिन, 25 तारीख से लेकर के 31 तारीख तक आपके सारे ये दिन 8 दिन बहुत ही सुंदर, सुखद और लाभ देने वाले हैं। इसका जो है लाभ आपको लेना चाहिए, चाहे वो परिवार से संबंधित है, स्वास्थ्य से संबंधित है, वो कुटुंब के संबंधित है, मित्रों से, भाइयों से संबंधित है, हर क्षेत्र के अंदर आपको लाभ ही लाभ होगा, खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी और एक तरीके से खुशियों की बरसात होगी। ये जानकारियाँ मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी लाभ उठाना चाहते हैं वो लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।